कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव और आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। वैसे तो इस समय हमारे देश में तमाम तरह की योजनाएँ चल रही हैं जिनका नाम पूरे विश्व में हो रहा है। खाद्यान्न योजना की बात करें, मुख्यमंत्री योजना की बात करें और तमाम ऐसी योजना है जिनसे आजकल हमारा देश का जो नागरिक है वो इस समय आसान्वित भी है और लाभार्थी भी हो चुका है और लाभ भी इसको मिल रहा है। डिजिटल क्रांति की बात करें, खाद्यान्न योजना की बात करें, वैक्सीन योजना की बात करें, तमाम तरह की जो योजनाएँ हैं इनका पूरे वैश्विक स्तर पर नाम हो रहा है। और जिस तरह से हम लगातार कोरोना के समय से लोगों की मदद कर रहे हैं वो भी अपने आप में एक बेहतर परिणाम सामने ला रहा है, यानी भारत की विदेश नीति भी बेहतर होती जा रही है। तो तमाम तरह की योजनाएँ हैं जिसके कारण भारत का नाम आज आगे बढ़ रहा है। और इसके साथ साथ हम तमाम ऐसी बुनियादी सुविधाओं पर भी काम कर रहे हैं जिनका भी एक प्रकार से परिवर्तन होना बहुत आवश्यक है और परिवर्तन जमीनी स्तर पर हो तभी उसका लाभ मिलता है और तभी जनता उसका लाभ उठा पाती है। और ये जो परिवर्तन होता है ये दीर्घकालिक होता है। दीर्घकालिक मैंने इसलिए कहा क्योंकि अगर कोई चीज बनती है और उसका निर्माण होता है बड़े स्तर पर और अगर वो योजना को आप बेहतर तरीके से क्रियान्वयन कर जाते हैं तो ये देश के निवासियों के लिए भी, साथ ही साथ देश की आने वाली धरोहरों के लिए भी ये एक प्रकार से एक बेहतर योजना के रूप में स्थापित हो जाती है और बेहतर कार्यक्षेत्र के रूप में हो गया, चाहे व्यवस्था के रूप में हो गया, स्थापित हो जाती है। आज जो हम बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जिसकी घोषणा की गई अमृत सरोवर योजना। जी हाँ, ये वही योजना है जिसके माध्यम से जो पेयजल की व्यवस्था है उसका आपको समाधान करना है, इसके अलावा जो सूखे की दिक्कतें हैं उसका समाधान करना है और ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सशक्त बनाना भी इस योजना के तहत पूरा किया जा रहा है। इस योजना के तहत अगर हम बात करें तो तमाम तरह के कीर्तिमान बनाए जाएँगे। कीर्तिमान इसलिए बनाए जाएँगे क्योंकि हमारे देश में कुछ ऐसे व्यवस्था रही है कि जिसका नुकसान आज भी जनता भुगत रही है। जी हाँ, हमारे देश में जो भूजल का स्तर वो लगातार कम होता जा रहा है और स्तर कम क्यों हो रहा है? सबसे बड़ी बात यह है कि औद्योगिकरण और निजीकरण के कारण जैसा ही व्यवसायीकरण बढ़ रहा है उसके चलते लगातार जमीनें हैं, तालाब हो गए, उन पर कब्जा किया जा रहा है और उनके ऊपर कंक्रीट और सीमेंट की बड़ी-बड़ी इमारतें बनाई जा रही हैं, जिसके चलते जो तालाब थे, जो हमारी पेयजल की व्यवस्था थी, जो हमारे भूजल स्तर को सुधारने वाली तकनीक थी, तकनीकी बोलेंगे भाई कुएं है और तालाब है, यही तो भूजल को बेहतर करते हैं, उसको लगातार नुकसान हुआ और तमाम बड़े तालाब रहे जिनका बहुत बड़ा नाम रहा, झील रही, और वो आखिर में केवल और केवल इतिहास बन गए और गंदगी और कूड़े के ढेर से पट गए। लोगों ने उन पर चलना शुरू कर दिया और बाद में उन पर अवैध झुग्गी बस्तियां स्थापित हो गई। तो जो अमृत सरोवर योजना की अगर हम बात कर रहे हैं तो 24 अप्रैल 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमृत शताब्दी जो वर्ष चल रहा है देश का, उसके तहत इसका घोषणा की और केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय ने इसकी शुरुआत की और कहा गया कि देश के प्रत्येक जिले में लगभग लगभग 75 तालाब बनाए जाएंगे। हालांकि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि हम अपने जिलों में 100 बनाएंगे। खैर वो अपनी अलग बात है, अब कितने बनते हैं वो तो आने वाला वक्त बताएगा। पर यहाँ पर जो एक रूपरेखा और कार्य योजना तैयार की गई थी वो एक दी गई थी कि हम प्रत्येक जिले में 75 तालाब बनाएंगे और तालाब नए भी बनेंगे और साथ ही साथ जो पुराने तालाब हैं उनका भी जीर्णोद्धार किया जाएगा। और खासतौर पर इस योजना में ज्यादा से ज्यादा पुराने तालाबों का जीर्णोद्धार की ही योजना है, उनको बेहतर किया जाए जिससे कि एक प्रकार से पेयजल की व्यवस्था हो सके, सूखे की समस्या हल हो सके और साथ ही साथ ग्रामीण अर्थव्यवस्था को भी सशक्त बनाया जा सके। तो अगर 2011 की हम रिपोर्ट माने तो हमारे देश में उस समय 640 जिले थे और 2022 की अगर रिपोर्ट माने अप्रैल की तो हमारे देश में 773 जिले इस समय हैं। और 773 जिले में अगर एक जिले में हम 75 तालाब बनाते हैं तो देश में सत्तावन हजार नौ सौ पचहत्तर तालाब बन जाएंगे। और जब ये तालाब बन जाएंगे तो आप खुद सोच सकते हैं कि इस देश में पेयजल और सूखा जैसी व्यवस्थाओं का एक बेहतर निदान हो जाएगा। सूखा पड़ता क्यों है? जब पानी नहीं गिरता है, नमी चली जाती है तो सूखा पड़ता है। अब जब तालाब ही नहीं होंगे, कुएं ही नहीं होंगे, झीलें नहीं होंगी तो सूखा पड़ना लाजमी है। आपको ना सिंचाई के लिए पानी मिलेगा, ना पीने के लिए पानी मिलेगा, और जब तमाम चीजें भूजल स्तर नीचे चला जाएगा तो आप संकट में रहेंगे। तालाब, बावड़ी, कुएं, हमने देखा जब पुराने जमाने के लोग होते थे तो वो तालाब, बावड़ी, जलाशयों का निर्माण कराते थे। अब देखा है कई बड़े-बड़े देश में बावड़ी, तालाब ऐतिहासिक स्थल है जिनका आज भी नाम है। अगर राजधानी लखनऊ की बात करें तो यहाँ पर बक्सी के तालाब नाम से एक बड़ा सा बावड़ी तालाब बनाया गया है। तो तमाम बड़े तालाब हैं जिनका नाम है और जिनकी एक इतिहास रहा है। और लोग पहले जलाशय बनाते थे कि लोगों को कभी पानी की दिक्कत ना हो, आदमी नहा पाए, पानी के लिए व्यवस्था रहो और सूखा कभी ना पड़े। तो एक जो पुराने जो महापुरुष होते थे, जो पुराने राजा महाराजा होते थे या पुराने बड़े-बड़े व्यवसायी होते थे, वो देश में अपने हिसाब से जलाशय जरूर बढ़ाते थे। वो कहते थे कि जितने लोग हमारे जलाशय बनाए हुए जलाशय का पानी पियेंगे उतना हमको पुण्य मिलेगा। पर यहाँ पर पुण्य की बात नहीं है, पर यहाँ पर व्यवस्था की बात है कि अगर हमको सूखे की चपेट से देश को बचाना है और आगे बढ़ाना है तो यहाँ पर हम तर, हमको इस तरह के निर्माण कराने जाएंगे। और निर्माण कराए भी गए थे, पर तालाब मैंने बताया औद्योगिकरण के तहत सारे अधिकांश तालाब पाट दिए गए और जब उनको मिट्टी और कूड़े के ढेर से पट गए तो फिर तमाम चीजें आपकी रूपरेखा से अलग हो गई और देश सूखे की चपेट में आया। जैसे इस समय अगर हम बात करें उत्तर उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड की, वहां पर भी लगातार सूखा है और पेयजल की समस्या है। नीति आयोग के एक अनुमान के मुताबिक 2018 में लगभग लगभग 60 परसेंट यानी 60 करोड़ लोग इस समय पेयजल के संकट से थे, ग्रसित थे, परेशान थे और गंभीर संकट था। और लगातार सरकार की व्यवस्था है पेयजल योजना के तहत कि लोगों तक पानी पहुंचे, हर नल तक पानी पहुंचे। पर हर नल तक पानी पहुंचाना सरकार की व्यवस्था तो है, पर अगर हम अपने ही जिले में, अपने ही गांव में, अपने ही तहसील में ज्यादा से ज्यादा तालाब बना लेंगे तो निश्चित रूप से हमको सरकारी व्यवस्थाओं पर ज्यादा निर्भर नहीं रहना पड़ेगा और उन तालाबों का रखरखाव भी बेहतर हो, क्योंकि तालाब को पर्यटन और व्यवसायिक व्यवस्था से जोड़ दिया जाएगा। यानी इसमें बोटिंग भी होगी, उसमें फव्वारे भी लगाए जाएंगे, उसके किनारे किनारे कॉम्प्लेक्स भी खोले जाएंगे, छोटे छोटे यानी फूड पॉइंट भी खोले जाएंगे, जिससे कि लोगों को जो है आमदनी भी होगी और लोग वहां पर पर्यटन की स्थिति से जा भी पाएंगे। नाइट की व्यवस्था भी बढ़िया रहेगी, लाइट वाइट रहेगी, जैसा कि तमाम बड़े तालाबों में व्यवस्था की गई है। गोरखपुर की बात करें, रामगढ़ ताल में आप देख सकते हैं, भोपाल ताल भोपाल ताल आप देख सकते हैं, बड़े बड़े ताल है जहाँ पर बहुत अच्छी व्यवस्था की गई है। तो यहाँ पर जो व्यवस्था है उसको बेहतर करने का प्रयास किया गया है। और अमृत सरोवर योजना के तहत मैंने आपको बताया संतावन हजार नौ सौ पचहत्तर तालाब बनाए जाने हैं और तालाबों के जीर्णोद्धार पर ही ये योजना क्रियान्वित है, उसी पे काम कर रही है। और कहा गया है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि 15 अगस्त 2023 तक हमको इस लक्ष्य को पूरा करना, बहुत बड़ा लक्ष्य है, बहुत बड़ा ड्रीम प्रोजेक्ट है ये केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय का। और संतावन हजार नौ सौ पचहत्तर तालाब बनाने हैं आपको 2023 तक, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। और जब ये तालाब बन जाएंगे तो आप खुद समझ सकते हैं कि देश में पेयजल की व्यवस्था, सूखे की समस्या और साथ ही साथ वहां पर ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बेहतर करने का प्रयास किया जा सकेगा और होगा, क्योंकि जब पर्यटन बढ़ेगा, व्यवसायीकरण बढ़ेगा, तो निश्चित रूप से वहां पर दो पैसे भी कमाने का मौका मिलेगा, आमदनी बढ़ेगी, खासतौर ग्रामीणों की। क्योंकि यहाँ पर अगर 75 तालाब बनाए जाएंगे एक जिले में तो 75 तालाब ग्रामीण में क्षेत्रों में ज़्यादा बनेंगे, क्योंकि वहीं पर ज़मीन ज़्यादा होती है, शहरों में अमूमन ज़मीन कम होती है।
तो यहाँ पर जो ग्रामीण इलाके हैं वो निश्चित रूप से उनकी समस्या रहेगी। भूजल स्तर की बात करें, चाहे पेयजल की बात करें, चाहे व्यवसायीकरण की बात करें, चाहे सूखे की बात करें, बहुत सारी उनकी समस्या हल हो सकेगी। तो यहाँ पर व्यवस्था बनाई गई। अब अगर हम बात करें देश के पहले सर, अमृत सरोवर की, तो देश का पहला अमृत सरोवर बनाया गया उत्तर प्रदेश के रामपुर जिले के पटवाई गांव में। जी हाँ, जिसकी लागत लगभग लगभग साठ लाख रुपए आई थी और इसका उद्घाटन केंद्रीय अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी और उत्तर प्रदेश के जल शक्ति मंत्री स्वतंत्र देव सिंह दोनों वहां पर गए थे और दोनों ने इस योजना का योजना के तहत पहले सर, अमृत सरोवर का उद्घाटन किया और साथ ही साथ उस सरोवर में बोटिंग भी की। यानी इतना बेहतरम, इतना विहंगम दृश्य वहां का था, इतना बेहतर दृश्य था कि आप देख सकते हैं किसी गांव में इस तरह की पर्यटन की व्यवस्था के तहत, बोटिंग के तहत वाला पहला ड्रीम प्रोजेक्ट है जो कि सरकार लेकर आ रही है। और सरकार का इस प्रोजेक्ट के माध्यम से कई तरह मैंने आपको बताया तीनों उद्देश्य हल किए जाएंगे और ऐसी शुरुआत हो चुकी है। मुजफ्फरनगर के भूराखेड़ी में भी तालाब बनाया जा रहा है, आगरा में भी कई पुराने तालाबों का जीर्णोद्धार किया जा रहा है इसी योजना के तहत। और अगर राजधानी लखनऊ की बात करें, क्योंकि उत्तर प्रदेश अगर देश की बात कर रहा है और उत्तर प्रदेश की बात ना हो तो, तो फिर बात करना ही लाजमी नहीं है, क्योंकि उत्तर प्रदेश देश का सबसे बड़ा जिला है, आबादी के हिसाब से सबसे बड़ी आबादी है। और आबादी की अगर बात करें तो विश्व का छठवां सबसे बड़ा देश बन सकता है उत्तर प्रदेश, इतनी बड़ी आबादी उत्तर प्रदेश की है। और इस उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में अभी फिलहाल पांच तालाबों पर स्वीकृति मिल चुकी है और काम शुरू होने वाला है, जिसमें हैबत मऊ मैया झील हो गई, तेलीबाग का तालाब हो गया, औरंगाबाद खालसा का तालाब हो गया, कल्ली पश्चिम का तालाब हो गया। इस तरह पांच तालाबों के लिए व्यवस्था भी बना दी गई है और अभी पांच बनेंगे, उसके साथ सत्तर तालाब और बनेंगे, क्योंकि ड्रीम प्रोजेक्ट की एक व्यवस्था है, एक रूपरेखा है कि प्रत्येक जिले में पचहत्तर तालाब बनने, जिसके तहत ही हम सत्तावन हजार नौ सौ पचहत्तर तालाबों का लक्ष्य पा पाएंगे। तो जो ये व्यवस्था है ये बहुत बेहतर रूप से शुरुआत की गई है। अब इस बेहतर व्यवस्था से चीजें क्या बेहतर होंगी? सबसे बड़ी बात तो यह है आपकी पेयजल की व्यवस्था बेहतर होगी, आपकी सूखे की समस्या हल होगी और साथ साथ आपका ग्रामीण पर्यटन बढ़ेगा। अभी हम पर्यटन की बात करते हैं तो हम गांव को सोचते हैं तो अपने अपने अपना पुराना इतिहास याद करते हैं, अपना बचपन याद करते हैं। पर जब गांव में लोग जाएंगे, पर्यटन वहां बढ़ेगा, बोटिंग वहां होगी, वहां पर फूड फाउंटेन लगेंगे, फव्वारे वहां चलेंगे, निश्चित रूप से जो ग्रामीण इलाके हैं उनका भी एक प्रकार से बेहतर तकनीकी रूप से बेहतर हो सकेंगे, क्योंकि वाईफाई की व्यवस्था तो बना बनाई जा रही है। और जिस तरह से योगी सरकार द्वारा अभी आप देख रहे हो उत्तर प्रदेश में ग्राम सचिवालय शुरू किए गए हैं कि वहां पर आपका वीडियो भी होंगे, वहां पर आशा बहुएं भी होगी, वहां तमाम तरह की ग्रामीण सचिवालय बनाया गया है और फुली वाईफाई की व्यवस्था की जा रही है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी डिजिटल इंडिया के तहत सभी गाँव में बेहतर कनेक्टिविटी के लिए प्रयास कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो कहते ना कि ग्रामीण भारत, जहाँ देश की साठ परसेंट आबादी निवास करती, उसको भी तकनीकी रूप से आगे बढ़ाने के लिए, आर्थिक मोर्चे पर बेहतर करने के लिए यहाँ पर प्रयास किया जा रहा है। क्योंकि अगर बीजेपी की बात करें, यहाँ पर केंद्र में सरकार है, उत्तर प्रदेश में भाजपा की सरकार है, और केंद्र सरकार का एक शुरू से मिशन रहा है कि ग्रामोदय से भारत उदय, यानी अगर आपका ग्राम का उदय होगा, यानी आपका ग्राम आगे बढ़ेगा, गांव आगे बढ़ेंगे, तो निश्चित रूप से यहाँ पर भारत का उदय होगा। तो यहाँ पर अमृत सरोवर योजना ये बहुत अच्छा योजना है, सरकार की बहुत बेहतर योजना है और इसका क्रियान्वयन शुरू हो चुका है। मैंने आपको बताया कि यहाँ पर रामपुर से इसकी शुरुआत हो चुकी है, हर राज्य में बनाया जा रहा है, हरियाणा में बनाना शुरू हो चुका है, उत्तर प्रदेश में शुरू रामपुर बन चुका है, उत्तर प्रदेश में लखनऊ में शुरुआत हो चुकी है, आगरा में शुरुआत हो चुकी है, मुजफ्फरनगर में बूढ़ाखेड़ी में शुरुआत हो चुकी है, और जिसके लिए पैसे भी स्वीकृत किए जा चुके हैं। अगर राजधानी लखनऊ की बात करें अब तो लगभग बीस करोड़ इक्कीस लाख रुपए स्वीकृत किए गए पांच तालाबों के लिए। बेहतर स्तर पर, विस्तृत स्तर पर, दीर्घकालिक स्तर पर यहाँ पर योजना लाई गई है और निश्चित रूप से इस योजना की जरूरत हमारे देश में थी। जरूरत इसलिए थी क्योंकि अगर आप इस योजना को नहीं लाते तो निश्चित रूप से जो बेहतर समाधान पेयजल का, सूखे की समस्या का नहीं हो सकता था, क्योंकि एक अनुमान के मुताबिक 2030 तक जो भारत में पानी की मांग है वो लगभग लगभग अभी हाल की मांग के दुगनी होगी, और हाल की मांग के दुगनी होना निश्चित रूप से बताता है कि आने वाले समय में हमारे पास जल संकट बहुत तेजी से बढ़ता। पर अगर 15 अगस्त 2023 तक हम अमृत सरोवर के जितने हमने एक प्रोजेक्ट बनाया है, संतावन नौ पचहत्तर तालाब, तालाब हम बनाने जा रहे हैं, अमृत सरोवर बनाने जा रहे हैं, क्योंकि इन सरोवरों को और एक पुराना नाम नहीं दिया गया है, इनको अमृत सरोवर ही कहा गया है। और अमृत सरोवर इसलिए क्योंकि पानी ही अमृत है। भाई अगर कोई आदमी प्यासा है तो उसके लिए पानी से अमृत बड़ा कोई अमृत हो नहीं सकता है, इसलिए पानी को अमृत कहा जाता है। जल ही जीवन है और जल ही जीवन है। जब जल की व्यवस्था होती है तो निश्चित रूप से यहाँ पर बेहतर परिणाम आते हैं। और साथ ही साथ जो एक औद्योगिक विकास की बात करें, चाहे जीवन मानवता के विकास की बात करें, चाहे समस्याओं का निदान की बात करें, तो बिना जल के संभव ही नहीं है। क्योंकि आपका औद्योगिक क्षेत्र भी जल पर निर्भर है, आपकी मानवता भी जल पर निर्भर है, आपका विकास भी जल पर निर्भर है, और आपका पर्यावरण ही पूरा जल पर निर्भर है। और बिना जल के पर्यावरण कुछ है ही नहीं, उसकी आप कल्पना ही नहीं कर सकते बिना जल के। तो जल का होना और बेहतर स्थिति में होना और साथ ही साथ उसका प्रदूषित ना होना, कि गांव में जो भी तालाब बनेंगे वो ऐसे बनेंगे कि जिसका कि एक रखरखाव हो सकेगा, और जब वो पर्यटन की स्थिति से आगे बढ़ेगा तो निश्चित रूप से वहां पर गंदगी भी नहीं होगी। और एक सोच आदमी की स्थानांतरित होगी वहां पर कि हमको अपने तालाब को सुरक्षित रखना है, साफ रखना है, क्योंकि ये अब हमारे लिए पेयजल सूखे की समस्या के साथ साथ अब हमारे लिए आमदनी का साधन भी बन चुका है। और लोग अपने इतिहास को देखने, अपने बचपन को देखने, अपने ग्रामीण भारत को देखने, जहां से भारत उदय की संकल्पना और परिकल्पना उदय होती है, उसको देखने भी गांव जाएंगे। और तमाम ऐसी बड़ी-बड़ी जगहों का यहाँ पे समय जीर्णोद्धार हो रहा है। अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश की एक बुंदेलखंड का जिला है झांसी। झांसी जिले की अगर हम बात करें, झांसी जिले में एक जो झील होती थी गढ़मऊ झील, और गढ़मऊ झील बहुत पुरानी झील थी, पर वहां पर सौंदर्यीकरण नहीं हुआ था। पर झांसी में लगातार उस झील को विकसित किया गया और अब वो झील, हालांकि वो अमृत सरोवर योजना में अभी नहीं आई है, पर इसके बावजूद वो झील अब बहुत बेहतर रूप से हो गई है और वहां पर बड़ी संख्या में लोग जाते हैं, वीकेंड मनाने जाते हैं, छुट्टी मनाने जाते हैं, पिकनिक मनाने जाते हैं, पर्यटन के लिए जाते हैं और बड़ी संख्या में वहां पर आमदनी का भी उत्थान हो रहा है। साथ ही साथ बेहतर रूप से लोग जान पा रहे हैं कुदरत क्या है, नेचर क्या है, क्योंकि अगर हम तालाब नेचर की तरफ जाएंगे, पानी की तरफ देखेंगे तो निश्चित रूप से हमको अपने आप को एक प्रकार से स्थायी शांति का भी हमको वहाँ पर आनंद मिलेगा। तो जिस तरह से ये योजना है अमृत सरोवर योजना, बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है और सरकार इसको लेके आई है। तो निश्चित रूप से अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं सरकार को धन्यवाद देना चाहूँगा कि जो प्रोजेक्ट है, और अगर ये प्रोजेक्ट अपनी समय अवधि में पूरा हो जाता है तो इसका बेहतर क्रियान्वयन हो जाता है, ये पूरे लक्ष्य पूरा कर लिया जाता है, तो निश्चित रूप से आने वाले समय में एक ग्रामीण ग्रामोदय से भारतोदय की जो परिकल्पना है वो साकार हो सकेगी। क्योंकि पेयजल की समस्या ऐसी मूलभूत समस्या है, ऐसी बुनियादी समस्या है जिसका हल होना बहुत आवश्यक है। अगर आप इस समस्या का हल नहीं करेंगे तो आने वाले समय में हमारे आने वाली पीढ़ी को गहरे जल संकट का सामना करना पड़ सकता है, गंभीर जल संकट का सामना करना पड़ सकता है। तो यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि हमारा आने वाली पीढ़ी, हमारी आने वाली पीढ़ी बेहतर रूप से मजबूत हो, शारीरिक रूप से मजबूत हो, उसको जल संकट ना हो, दिक्कतें ना हो, सूखा ना पड़े, पेयजल की बेहतर व्यवस्था हो, उसके लिए हमको सरकार की योजना में अपना हाथ बटाना पड़ेगा। और जनता का भी एक कर्तव्य है यहाँ पर कि अगर सरकार कोई तालाब बना रही है और उसको रखरखाव कर रही है तो उसको बेहतर बनाए रखना, उसको साफ सुथरा बनाए रखना भी ये जिम्मेदारी जनता की है, सरकार की है। सरकार बना रही है तो जिम्मेदारी जनता की भी है कि उस तालाब के रखरखाव को बेहतर किया जाए, उसमें तमाम ऐसे काम न किए जाए जो कि होते हैं कि भैंसें नहलाई जाए, कि पशु नहलाए जाए, कि वहाँ सुबह पाखाना किए जाए, इस तरह की व्यवस्था वहाँ पर ना हो जिससे कि चीज़ें ठीक रहे और लोग उस तालाब को पेयजल के रूप में, पर्यटन के रूप में उपयोग कर पाए। तो यहाँ पर जो योजना है ये बहुत बेहतर है। अगर आप इस योजना की बात की बात करें तो थिंक टैंक अलग होता है, एक प्रेरणा अलग होती है, उद्देश्य अलग होता है। मैं आपको अगर बात बताऊं इस योजना के तहत तो कोई किसी से उद्देश्य पूर्ण नहीं की गई है, पर कहा जा रहा है कि महोबा के जिले में एक पुत्र ने अपनी माँ के लिए जमीन पर तालाब बनाया, तो पिता ने इच्छा व्यक्त की थी कि हमारे लिए तालाब बनाई, क्योंकि मैं चाहता हूँ मेरी जमीन पुश्तैनी जमीन पर भी तालाब बने, इससे लोग इसका आनंद ले सकें। मैंने आपको पता शुरुआत बताया था कि पहले ज़माने के जो लोग होते वो जानते थे कि वो ये चाहते थे कि उनकी ज़मीन पर तालाब बने, बावड़ी बने, कुएं बने, जिससे आने वाले पीढ़ी उस तालाब का, उस कुएं का, उस जलाशय का उपयोग कर सके, क्योंकि ये भी बहुत पुण्य का काम है। तो यहाँ पर सोच है, वो मानवता से शुरू होती है, पुण्य से शुरू होती है और बाद में जाके सोच एक निदान पर चली जाती है, निदान पर जाके खत्म होती है। जैसे निदान की जैसी बात की गई है कि अमृत सरोवर योजना, ये सोच पुण्य से शुरू हुई, मानवता से शुरू हुई और जाके ये विकल्प यानी निदान यानी समाधान पर जाके खत्म हो गई। और इसके तहत आने वाले समय में भारत की जो समस्या है वो बहुत हद तक हल हो सकेगी, क्योंकि 2030 के अनुमान के मुताबिक भारत में जो जल की जो जरूरत होगी, पानी की जो जरूरत होगी वो लगभग लगभग दोगुनी होगी। और उस समय तक आबादी मेरे अनुमान के मुताबिक 150 करोड़ से ऊपर हो चुकी होगी। तो उस समय तक इस स्थिति को बनाए रखना और जिस तरह से जो तालाब रहेंगे ये बेहतर परिणाम आपको देंगे, पेयजल के लिए, सूखे के लिए, औद्योगिकरण के लिए, पर्यटन के लिए, आमदनी के लिए और एक मजबूत और सशक्त भारत के लिए। क्योंकि यहाँ पर अगर ग्रामीण भारत सशक्त होगा तो निश्चित रूप से ही हमारा देश है जो विश्व गुरु बनने का सपना देख रहा है वो सपना पूरा हो सकेगा। और यहाँ पर इस सपने के तहत हम बेहतर काम कर सकेंगे, मानवता के लिए भी, अपने लिए भी, अपने देश के लिए भी। क्योंकि देश में अगर हम पानी की समस्या को, बिजली की समस्या को, ऋण की समस्या को, विकास की व्यवस्था को, औद्योगिक विकास की समस्या को, आवास की समस्या को, शौचालय की समस्या को, स्वच्छता जैसे बड़े विषयों पर अगर हम काम करेंगे तो निश्चित रूप से हम एक बेहतर भारत का निर्माण कर सकेंगे। क्योंकि जब हम तकनीकी रूप से, आर्थिक रूप से और आधारभूत रूप से यानी बुनियादी सुविधाओं के हिसाब से मजबूत बनेंगे, तब अब हम कुछ बेहतर भारत के निर्माण की बात सोच सकते हैं। क्योंकि विश्व गुरु बनने के संकल्प के पीछे तमाम तरह की रणनीति है, तमाम तरह की व्यवस्थाएं हैं, क्योंकि हम एक हम एक व्यवस्था से आगे नहीं बढ़ सकते हैं। क्योंकि अगर आपको आगे बढ़ना है तो आपको पानी की व्यवस्था, आपको आवास की व्यवस्था, आपको शौचालय की व्यवस्था, आपको स्वच्छता की व्यवस्था, आपको औद्योगिक क्षेत्र में आगे बढ़ने की व्यवस्था, आपको तकनीकी रूप से बढ़ने की व्यवस्था, आपको सुदृढ़ होने की व्यवस्था, आपको सशक्त भारत बनने के लिए आपको तमाम व्यवस्थाओं पर काम करना पड़ेगा और धीरे-धीरे हम हर व्यवस्था पर काम करेंगे। जैसे कि इसकी बात की गई है कि देश के सभी जिलों में 773 जिलों में सत्तावन हजार नौ सौ पचहत्तर तालाब बनाए जाएंगे और अमृत सरोवर योजना के तहत, जिससे पेयजल की समस्या, सूखे की समस्या और जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था है उसको सशक्त किया जा सकता है। और ये बेहतर काम है और बेहतर योजना है। इस योजना का प्रचार प्रसार भी होना बहुत जरूरी है, जिससे लोग जाने कि योजना क्या है, इसके माध्यम से हमारी कौन-कौन सी बड़ी बुनियादी सुविधाएं हैं, समस्या हैं, उनका हल हो सकेगा और सशक्त भारत के निर्माण की जो सपना देखा जाता है वो पूरा हो सकेगा। क्योंकि विश्वगुरु बनने के लिए हमको तमाम उन मुद्दों पर काम करना पड़ेगा जो मुद्दे हमारे जीवंत हैं, यानी अमर हैं, और उन अमर मुद्दों को इस तरह के ही दीर्घकालिक और सपने वाली योजना, सपने वाली योजना से बोलूँगा कि बहुत बड़ा लक्ष्य है, बहुत कम समय पूरा करना है। इस, इस बढ़िया योजना के तहत पूरी कर सकते हैं और आने वाले समय में माना जा सकता है कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा और कई ऐसी बड़ी योजना भी लाई जा सकती हैं जिससे देश का भी नाम होगा, देश का आधार ही बनेगा और बन सकेगा स्वस्थ और स्वच्छ भारत। तो आज की चर्चा में इतना ही, मुझे दीजिए अनुमति, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।